इसे याद भी करें और याद भी थी बाद बच्चों को कुछ को नहीं थी तो उमीद है कि अब तक सब ने याद कर ली होगी और इसके बाद आज हमने हम्द की रेडिंग करनी थी तो ये हमारी है उर्दू की बुक से ही उर्दू बराये जमात शिश्यम और ये हम्द है जिसक स्क्रीन से देख लें और यहां से वो लीडिंग कीजे मैं भी आपके रीडिंग करके बता ली हूँ आपने भी करनी है घर में और इन्शाला फिर एक दिन हम रखेंगे नोट बुक्स चेकिंग का तो उस दिन फिर मैं जब बुलौँगी तो मैं आप सब की रीडिंग भी सुन हर गुले तर में है तेरी रंगत जल्वगर है तू ही बहारों में तू वसीला है सब वसीलों का तू सहारा है सब सहारों में जिक्र तेरा तयूर करते हैं सबजाजारों में मर्गजारों में आप अपनी मिसाल हर शाहकार ए खोदा तेरे शाहकारों में तो यह मैंने रीडिं करनी है इस हम्द की और कोई भी आपको इसमें ने अलफाज अगर मिलते हैं या खास अलफाज मिलते हैं उन्हें आपने अपनी कौपी पे लिखना है लेकिन याद रहे सबसे पहले आपने फर्स्ट पेच पे हम्द लिखनी है लाजमी और अच्छी सी करके लिखनी है थोड़ हम्द के पेच पेच पे थोड़ा सा आपने फूल बनाने या कुछ इस तरह बटर फ्राइज या कुछ पे इसी चीज बनाए खुबसूरत सी जो शो करे अल्ला की ने अमतों को सही है तो उसके बाद पिर आपने हम्द लिखनी है और हम्द के बाद पिर आपने नेक्स पेच पे ने अलफाज दिखनी है फिर उसके बाद हम हम्द की exercise करेंगे मश्क करेंगे ठीक है तो उमीद है कि आपको समझ आ रही होगी तो यह जा हमारा था हमने हम्द की reading कर लिए class 6 में और अभी अगर आपको कुछ हो जो ने अलफाज लगें खास लगें और आपको समझ ना आ रही हो तो आप वो लिख लीजेगा फिर अलफाज माईने इन्शाला मैं आपको बाद में बताऊंगी आपका कोई भी question हो कुछ भी हो तो आपने मुझे पूछना है chatting का option है आपके आईडी में और इसके लावा असेस्मेंट जो आपको देनी है वो यही है कि बस आपने reading करनी है और ने अलफाज ढूनके आपने अपने notebook पे लिखने है और question answer मैं next class में करूंगी और notebook आप लाजमी साथ साथ ready करें मैं किसी भी दिन किसी भी class को चेकिंग के लिए बुला सकती हूँ ठीक है ओके अस्सलाम अलेकूम